आज की इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि अगर आप एक csc संचालक है, आपने csc आईडी से किसी का Pm kisan सम्मान निधि का नया रजिस्ट्रेशन करते हैं तो रजिस्ट्रेशन करते समय आपको एक एरर मैसेज शो हो रहा होगा, response time out please try again. यानी दोस्तों जब भी आप केवाईसी करते तो आपके सामने कुछ इस तरह से मैसेज आ जाता है जिससे आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। तो किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं उसी के बारे में आज की इस वीडियो के अंदर मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें जिससे कि आपका जो प्रॉब्लम आ रहा है ये प्रॉब्लम सोल्व हो सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। csc से Pm kisan सम्मान निधि का नया रजिस्ट्रेशन करने के लिए जब आप Pm kisan सम्मान निधि के ऑफिशियल पोर्टल पर आते हैं, वहां पर अपने csc आईडी को लॉगिन करते हैं। उसके बाद आपको डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ता है। Pm kisan सम्मान निधि में नया रजिस्ट्रेशन करने के लिए जब आप फार्मर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आधार नंबर को एंटर करना होता है तो आप यहाँ पर आधार नंबर को एंटर कर देते हैं। उसके बाद आपको सर्च पर क्लिक करना पड़ता है। जब आप सर्च पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाता है। यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करने के लिए बोला जा रहा है तो यहाँ पर आप लाभार्थी का मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं। उसके बाद आपको गेट ओटीपी पर क्लिक करना होता है। गेट ओटीपी पर आप क्लिक करते हैं तो उस नंबर पर ओटीपी जाता है। ओटीपी को आपको इस बॉक्स के अंदर फिल करना है। उसके बाद आपको सबमिट ओटीपी पर क्लिक करना है। सबमिट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाता है, जहां पर आपको ई केवाईसी करना होता है। ई केवाईसी करने के लिए आपके पास जो भी डिवाइस है आप उसका यूज कर सकते हो। जैसे मेरे पास मंत्रा डिवाइस है तो मैं मंत्रा को यूज करूंगा। उसके बाद आप सामने कुछ इस तरह से एक पॉपअप आएगा, आपको ओके पर क्लिक करना। ओके पर क्लिक करती ही आपके डिवाइस की लाइट जलने लगेगी। वहां पर बेनिफिशियरी की फिंगर को आपको रखवाना है। बेनिफिशियरी का फिंगर सक्सेसफुल होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा, आपको ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे सबमिट का ऑप्शन दिखाई पड़ा है, आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट पर क्लिक करते हैं तो आप सामने कुछ इस तरह से वही एरर आपको दिखाई पड़ा है, response time out please try again, इसी तरह से आपको मैसेज दिखाई पड़ा है। तो दोस्तों आपको क्या करना है जिससे कि आपका जो प्रॉब्लम है सोल्व हो सके। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो प्रॉब्लम आ रही है क्यों आ रही है। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम आ रही है एक सर्वर इशू है, इसकी वजह से आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। इस समय जो वेबसाइट है मेंटेन में, यानी कि इसमें कुछ बदलाव किया जा रहा है, इसलिए आपके साथ इस तरह से दिक्कत हो रही है। जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपके साथ इस तरह से दिक्कत आ रही है तो आपको क्या करना है, आपको इसे मॉर्निंग के टाइम में करना है, क्योंकि दोस्तों मॉर्निंग के टाइम में बिल्कुल जो वेबसाइट होती है फ्री होती है और जब भी आप रजिस्ट्रेशन करेंगे रजिस्ट्रेशन आपका सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। मॉर्निंग के टाइम में रजिस्ट्रेशन करते समय अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही हो, कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो वीडियो को नीचे कमेंट करके बताइए, मैं आपको उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन जरूर बताऊंगा।